दोस्तों, हम लोग इलेक्ट्रिकल का काम करते हैं तो इलेक्ट्रिकल का काम करने का मतलब है हम लोगों को अंदर का जो शक्ति है ना, जिसको हम लोग पावर बोलते हैं, उसको आपको बाहर निकालना ही पड़ेगा। जब तक आप उसको बाहर नहीं निकालिएगा तब तक आपको काम करने में काफ़ी दिक्कत होगा। कुछ आदमी ऐसे भी होते हैं सिर्फ बहाना करते हैं। अगर आपको इलेक्ट्रिकल का काम सीखना है तो आपको डायग्राम देखना सीखना ही पड़ेगा, क्योंकि दोस्तों जब आप कोई एक कंपनी में ड्यूटी कर रहे हैं, जब दूसरा कंपनी में जाइएगा तो आपको हर चीज़ सेम टू सेम नहीं मिलेगा, टोटली आपको चेंज हो जाएगा और हर चीज़ चेंज मिलेगा। और हर कंपनी में आपको सिर्फ डायग्राम ही मिलेगा और डायग्राम देख के ही आपको काम करना है और उसके साथ आपको प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस भी बना के रखना है। अगर आप प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस नहीं बनाइएगा और सिर्फ डायग्राम देख के काम कीजिएगा तो काम करने में काफ़ी आपको दिक्कत हो जाएगा। क्योंकि दोस्तों एक होता है प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस जिसमें हम लोग समझ जाते हैं। अगर मैं मास्टर कंट्रोल के बारे में समझा रहा हूँ या ईओटी ओवरहेड क्रेन के बारे में समझा रहा हूँ, जब तक आप उसको देखिएगा नहीं तो कैसे समझिएगा, पहले आप देखिएगा तभी समझिएगा। इसीलिए दोस्तों हम लोगों के अंदर में जो पावर है उसको आपको बाहर निकालना पड़ेगा। किस तरह दोस्तों, एक काम आप कर रहे हैं, अगर आपको एक बार में समझ में नहीं आ रहा है तो उसी काम का आपको दस बार करना पड़ेगा। जब आप एक बार किए थोड़ा सा समझ में आएगा, जब आप उसी काम को दस बार कीजिएगा तो आपको पूरा समझ में आएगा ही आएगा। बहुत आदमी किस तरह होता है, हमको टाइम नहीं मिलता, हम बहुत लेजी हो गए हैं, अब हम बहुत खट लिए हैं, बहुत मतलब इस टाइप का बहाना कर देने से क्या होगा दोस्तों, आपको लगेगा अरे हम तो बहुत काम कर रहे हैं, हमको टाइम ही नहीं मिल पा रहा है तो हम कब काम करेंगे। ये सब जो चीज़ है ना, ये आदत एक आदत होता है। जब ये आदत आप नहीं छोड़िएगा तब तक आपको इंटरेस्ट नहीं आएगा और काम सीखने में भी काफ़ी दिक्कत हो जाएगा। इसीलिए दोस्तों मैं बोलूँगा कि अपना जो अंदर में पावर है उस पावर को बाहर निकालिए। एक काम अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो उसी काम को आप दस बार कीजिए। दोस्तों एक छोटा सा वीडियो मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ जिसके पास से मैं भी सीखता हूँ और आप लोगों को भी कभी-कभी एक दो वीडियो में आप लोगों को शेयर करता हूँ। इस वीडियो को आप बहुत गौर से देखिए और उसके बाद हमको बोलिएगा।
आपकी कमाई आपकी औकात से ऊपर कभी नहीं आती। अगर आप कमाई बढ़ाना चाहते हैं, जितने भी लोग मुझे सुन रहे हैं, यंग लोग सुन रहे हैं, जिंदगी में अगर आप अपनी कमाई बढ़ाना चाहते हैं तो कमाई बढ़ाने के पीछे कभी मत भागना, आप कभी नहीं बढ़ती। आप अपनी वैल्यू बढ़ाने के पीछे भागना, कमाई आपको फॉलो करती है। फिर।
ये जो मैं आज आप लोगों को समझा रहा हूँ, आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों आप लोगों को भी ये बात समझ में आएगा। दोस्तों आप देख रहे हैं technician tapan YouTube channel. चलिए आज कुछ नया सीखते हैं।
दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को motor Resistance value के बारे में बताऊंगा। चाहे आपका थ्री फेज का कोई भी motor रहे, कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। या दोस्तों आप कोई भी प्राइवेट कंपनी में इंटरव्यू दीजिए, आपको motor के बारे में कुछ भी पूछेगा तो आपको समझाने में कुछ भी दिक्कत भी नहीं होगा और आप आराम से जवाब भी दे सकते हैं। अगर दोस्तों आप वीडियो को देख के पूरा अच्छा से समझ लेते हैं तब, और वीडियो को अगर छोड़ छोड़ के देखिएगा और समझने का कोशिश कीजिएगा, मैं क्या मेरे से भी बड़ा बड़ा कोई आदमी आ जाएगा, समझा नहीं पाएगा और आपको भी एक्सपीरियंस नहीं होगा। हमारा ये जो motor टर्मिनल है, ये motor टर्मिनल के बारे में आपको पहले जानना पड़ेगा। ये जो motor टर्मिनल है, इसमें हम लोगों को कौन सा कनेक्शन होता है, ये क्रिस क्रॉस कनेक्शन होता है। motor को हम लोग चेक किस तरह करेंगे, एक मल्टीमीटर से चेक करते हैं या मेगर से चेक करते हैं। तो मल्टीमीटर से अगर हम चेक करेंगे तो किस तरह चेक करना पड़ेगा, ये जो हमारा डब्लू वन है और डब्लू टू है, ये हमारा एक कॉयल है। तो इस कॉयल के साथ आपको बॉडी देखना पड़ेगा। मल्टीमीटर का जो काला वाला लीड है ये अर्थ में आपको लगाना पड़ेगा और एक लीड आपको डब्लू वन में लगाइए या डब्लू टू में लगाइए। पहले चेक करना पड़ेगा कोई भी motor में जब फॉल्ट आएगा कि motor हमारा बॉडी हुआ है या नहीं हुआ है, मतलब motor हमारा जिंदा है या मर गया है। इसका दोस्तों दो चेकिंग होता है, एक तो मल्टीमीटर का ओम्स में, मतलब जिसमें हम लोग क्वांटिटी में चेक करते हैं, क्वांटिटी में आप चेक करके देख सकते हैं। लेकिन मल्टीमीटर में कभी-कभी क्या होता है, ठीक से बताता नहीं है और कुछ ना कुछ दिक्कत लगा हुआ रहता है। इसीलिए दोस्तों हम लोग मेगर से चेक करते हैं। मेगर में क्या होता है, हम लोग हाथ से घुमा घुमा के इसमें वोल्टेज देते हैं। वोल्टेज देने के बाद ये motor का जो कॉयल है, चाहे आप डब्ल्यू एन को चेक करिए या you one को चेक करिए, इसका कॉयल में वोल्टेज देते हैं, उसके बाद चेक करते हैं। लेकिन उससे पहले आपको जानना जरूरी है, जब भी आप कोई प्राइवेट कंपनी में इंटरव्यू दीजिएगा तो आपसे ज़रूर पूछेगा कि हमारा जो चाहे हंड्रेड एच पी का हो या आपका दो एच पी का motor हो, तो इसका कितना वोल्ट का मेगर से चेक करेंगे। दोस्तों जब ये क्वेश्चन आपसे पूछे, मल्टीमीटर के बारे में अगर पूछेगा तो आपको बताना है कि मैं ओम्स में चेक करूंगा, और मेगर के बारे में अगर आपसे पूछेगा तो आपको बताना है कि 500 वोल्ट का मेगर से चेक करूंगा। अगर आप हज़ार डेढ़ हज़ार का नाम लीजिएगा तो आप बोलेगा कि आप कभी काम नहीं किए हैं। कोई भी motor में चेक करना रहेगा तो आपको बोलना है कि हम 500 वोल्ट का मेगर से motor चेक करते हैं और इससे ज़्यादा होगा तो क्या होगा। दोस्तों जो हमारा मेगर है इसको घुमा घुमा का हम लोग जो वोल्टेज इसमें से निकलता है तो ये वोल्टेज हमारा motor में जाता है। अगर 500 तो घुमा घुमा के जल्दी नहीं होगा, अगर इससे ज़्यादा लेते हैं, अगर आप 2000 का ले लेते हैं या 1500 का ले लेते हैं तो ये motor का अंदर का इंसुलेशन डैमेज हो जाएगा। अभी दोस्तों आपको ये जानना पड़ेगा कि मेगर से हम किस तरह चेक करेंगे, मेगर से हो या मल्टीमीटर से, चेकिंग आपका सेम टू सेम रहेगा, चेकिंग में आपका कुछ भी चेंज नहीं होगा। मेगर पे भी आपका दो लीड है, दो लीड में से चाहे कोई भी एक लीड आप अर्थ में एगो लगाना है और दूसरा आपका ये छः गो जो टर्मिनल है, छः टर्मिनल में लगा के देखना है, मतलब एक बॉडी में लगाना है और एक motor टर्मिनल में लगाना है। एक बार चेक करना है क्या बता रहा है आपको देखना है। और दोस्तों जब आप कॉयल टू कॉयल देखिएगा, कॉयल टू कॉयल मतलब W one to W two, U one to U two, V one to V two, मतलब हमारा कॉयल ठीक है या नहीं है। इसके बाद दोस्तों आ जाता है हम लोगों को motor का रेजिस्टेंस वैल्यू, जिसमें चाहे आप 100 एच पी का motor ले लीजिए या आप 2 एच पी का motor ले लीजिए, तो सबसे पहले आपको जानना जरूरी है कि हमारा 100 एच पी का motor में कितना ओम्स आना चाहिए और हमारा जो 2 एच पी का motor है 2 एच पी में कितना आना चाहिए। हमेशा आप देखिएगा जो हमारा छोटा motor होता है, छोटा motor में आपका ओम्स ज़्यादा आता है और जो बड़ा motor रहता है इसमें ओम्स आपका कम आता है। लेकिन क्यों आता है ये भी आपको जानना जरूरी है। जब हम लोग 100 एच पी का motor चेक करते हैं, किस तरह चेक करते हैं, बॉडी और एगो जो हमारा motor का टर्मिनल में पॉइंट है, चाहे डब्ल्यू वन या we one, इसके बारे में तो मैं अभी बोला कि बॉडी के साथ चेक करना है। अगर आपको 100 एच पी का motor चेक करना पड़े तब आपको डब्ल्यू वन के साथ डब्ल्यू टू, you one के साथ you to, we one के साथ we to, इस तरह हम लोग चेक करते हैं कि हमारा कॉयल का रेजिस्टेंस वैल्यू कितना है। 100 एच पी का motor रहेगा तो ज़्यादातर देखिएगा 0.2 ओम्स बताता है या 0.1 ओम्स बताता है। और अगर आपका 2 एच पी का motor रहेगा उस टाइम आपका 3.5 से लेके 9.5 ओम्स तक बताता है। लेकिन ऐसा क्यों, छोटा motor का आपका ओम्स ज़्यादा है और बड़ा motor का ओम्स कम है, इसके बारे में भी मैं आप लोगों को पूरा डिटेल्स में बताऊंगा दोस्तों। अगर आप मेरा मल्टीमीटर वाला वीडियो नहीं देखे हैं तो देख लीजिएगा, नहीं तो मैं जो समझा रहा हूँ और ओम्स क्या बोल रहा हूँ आपको समझ में नहीं आएगा। और इसके लिए मैं एक Playlist भी बना दिया हूँ और उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दिया हूँ आप लोगों के सुविधा के लिए। क्या आप एक बार डिस्क्रिप्शन में जाके जहाँ पे मेरा व्हाट्सअप नंबर है उस लिंक में आप क्लिक कीजिएगा तो मेरा चैनल में जितना सारा वीडियो है सब आपको मिल जाएगा। इससे पहले भी मैं दोस्तों motor का वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूं, लेकिन आज जो समझा रहा हूं इसके बारे में मैं नहीं समझाया हूं। दोस्तों motor आपका चाहे स्टार में चले या डेल्टा में चले, उससे आपको कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है। इससे पहले जो मैं वीडियो का बात आप लोगों को किया हूँ, जब स्टार में चलाना रहता है तब हम लोग ऊपर में शॉर्ट कर देते हैं तीनों को, डब्ल्यू टू, you to और we to, और नीचे से हम लोग आर वाई बी सप्लाई दे देते हैं तो स्टार में चालू हो जाता है। जब हम लोगों को डेल्टा में चालू करना पड़ता है तो चेक करके ही चालू करना पड़ता है कौन किसका कॉयल है, तभी। इसके बारे में भी मैं वीडियो बनाया हूँ, वीडियो अगर नहीं देखा तो ज़रूर देख लीजिएगा। हम लोगों को मेन पॉइंट है जो हमारा motor स्टार में चले या डेल्टा में चले, हर motor में आपका कॉयल होता है और कॉयल में आपको सप्लाई देना पड़ता है यू वी डब्ल्यू. चाहे आपका कोई भी टर्मिनल में आप कनेक्शन कीजिए, घूम फिर के यही आएगा। आर वाई बी आपको तीनों फेज सप्लाई देना है। और अगर स्टार डेल्टा का motor रहेगा, आप देखिएगा लाइन करंट, जिसको हम लाइन करंट के ऊपर वीडियो बनाए थे, वहाँ पर भी आप आर वाई बी में एम्पियर चेक करते हैं। लेकिन जब आपका आउटपुट होता है स्टार डेल्टा में, तब फेज, फेज करंट में हम लोग एम्पियर चेक करते हैं या फेज वोल्टेज भी चेक करते हैं। जब आप आर के साथ वाई चेक करिएगा, आर के साथ वाई चेक करिएगा तो 415 होगा, वाई के साथ बी चेक कीजिएगा फिर भी 415 होगा। किसी पे भी आप चेक करके देख लीजिएगा। दोस्तों हम लोगों को मेन मैटर है कि हमारा जो ये ओम्स है ये दोनों में क्यों अलग-अलग है। दोस्तों उससे पहले आपको और एक चीज़ जानना पड़ेगा कि हमारा जो ये motor है, motor में जब फॉल्ट आता है तो फॉल्ट के टाइम हमको क्या-क्या चेक करना है, या अगर आप कोई प्राइवेट कंपनी में इंटरव्यू दे रहे हैं तो जिसके पास आप इंटरव्यू दे रहे हो उसको समझाना कैसे है। तो मैं इस चीज़ को जो बनाया हूँ इसी तरह बना के आपको समझाना पड़ेगा, तो एक बार में समझ जाएगा और कुछ दिक्कत भी नहीं होता है दोस्तों। अभी दोस्तों ये जो हमारा देखिए आर वाई और बी है, ये हम तीन को फेज दे दिए हैं। अब तीनों फेज तो हम लोग motor में दे देते हैं, लेकिन motor के अंदर में जो कॉयल है वो कॉयल में होता क्या है, हम लोगों को motor में फॉल्ट क्यों आता है। दोस्तों आपको सबसे पहले एक चीज़ आपको जानना पड़ेगा कि हमारा जो ये कॉयल है, ये जो दो कॉयल है, ये हमारा जब शॉर्ट सर्किट होता है तो हम लोग इसको क्या बोलते हैं। उस टाइम दोस्तों क्या होता है कि एक कॉयल के साथ दूसरा कॉयल का जो इंसुलेशन है ये टच हो जाता है। जब आपका कमज़ोर हो जाता है या आपका कोई कारण से मान लीजिए सिंगल फेज हो जाता है, तो उस टाइम क्या होता है कि कॉयल टू कॉयल आपका शॉर्ट हो जाता है। तो इसका मतलब है दोस्तों कि हमारा कॉयल टू कॉयल जब शॉर्ट हो जाएगा तब आपका motor अब नहीं चलेगा, motor एकदम जल गया, मतलब बर्बाद हो गया। अब motor जलने से पहले अगर आप बचा सकते हैं motor को, चाहे मल्टीमीटर से है या मेगर से चेक करके कुछ होने से पहले। अगर इस पर अगर टर्न टू टर्न शॉर्ट हो जाएगा उसके बाद आप कुछ भी नहीं कर पाइएगा, motor आपको नया वाइंडिंग कराना ही पड़ेगा। तो ये हो गया हमारा दोस्तों एक नंबर पॉइंट। दूसरा नंबर पॉइंट है दोस्तों, एक होता है हमारा लेयर शॉर्ट। तो लेयर शॉर्ट हम लोग किसको बोलेंगे? लेयर शॉर्ट हम लोग उसी को बोलेंगे जो हमारा ये टर्न टू टर्न है ना, मतलब जो एक ही कॉयल में है, एक ही कॉयल में आपका एक वायर के साथ दूसरा वायर सट जाता है। तो उस टाइम क्या होता है, उस टाइम भी दोस्तों आपका क्या होगा, motor ट्रिप होगा बार बार और ज़्यादा हाई करंट हो जाएगा। इस पे जो हो रहा था इससे डबल हो जाएगा इसमें, क्योंकि जैसे ही आप चालू करिएगा तो देखिएगा एक दो एच पी हो या दस एच पी का motor में दो सौ ढाई सौ एम्पियर लेने लगता है। तो उस टाइम आपका टर्न टू टर्न शॉर्ट हो जाता है, इसीलिए ऐसा होता है। और एक होता है कॉयल टू कॉयल शॉर्ट, उसके बारे में तो मैं बताया हूँ। और एक होता है दोस्तों, जैसे हम इसमें आर सप्लाई दे रहे हैं तो ये हमारा motor का कॉयल में आ रहा है, आने के बाद क्या होता है, हमारा यहाँ तक तो पहुँचना चाहिए ना, यहाँ तक पहुँचेगा तभी आपका motor चालू होगा। इसके बीच में से कभी केबल कट जाता है, कोई एक ही फेज का कटता है, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि कौन सा फेज का कटेगा, या ये भी हो सकता है कि आप मान लीजिए जैसे आर वाला मैं बना के दिखाया, वाई वाला भी हो सकता है या बी वाला भी हो सकता है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं यू वी और डब्ल्यू। तो ये तीनों फेज में से किसी पे भी हो सकता है कि एक बीच में से कट जाता है। जब कट जाएगा तब भी आपका motor नहीं चलेगा। उस टाइम क्या होगा दोस्तों, आप दो फेज दीजिएगा तो motor में थोड़ा सा साउंड करेगा या आवाज़ आएगा, लेकिन दो तीन सेकंड में अगर थर्मल ओवरलोड रिले को आप ठीक से सेटिंग करके रखे हैं तब आपका कुछ भी दिक्कत नहीं होगा और आराम से आपका चालू नहीं होगा, लेकिन आपका रिले ट्रिप हो जाएगा। अभी दोस्तों आपको जानना जरूरी है कि फेज टू फेज जो शॉर्ट सर्किट होता है इसको हम लोग क्या बोलेंगे। ये तो हमारा जो मेन पॉइंट है, जब आपको इंटरव्यू में पूछेगा तब आपको बताना है कि हमारा एक फेज ओपन हो गया है, और यही वर्ड हम लोग प्राइवेट कंपनी में यूज भी करते हैं। जब दोस्तों फेज टू फेज हमारा motor के अंदर में शॉर्ट सर्किट होगा तब हमारा क्या होता है, ये जो हमारा कॉयल है, ये जो बी वाला लाइन है, बी वाला का जो कॉयल है, बी वाला कॉयल के साथ आर वाला टच हो जाता है। मतलब ये कहाँ पे होता है ये आपको दिखाई नहीं देगा, ये जो भी होता है motor के अंदर में होता है। इसीलिए जैसे ही आप motor चालू करिएगा तुरंत दो गो फ्यूज कट जाता है। जब आपका कंटिन्यू दो गो फ्यूज कटेगा, इसका मतलब है दोस्तों कि आपका आर और बी ये जो दोनों फेज है, ये दोनों फेज आपस में सट गया है, जिस तरह मैं बनाया हूँ। इसी को देख के आपको समझना है कि दो फ्यूज उड़ रहा है, मतलब हमारा कॉयल टू कॉयल मतलब फेज टू फेज शॉर्ट हो गया है motor के अंदर में। चाहे मैं जो आर वाई और बी बनाया हूँ ये कोई भी कॉयल के साथ हो सकता है।
वो आप देख लीजिएगा। अभी इसको चेक किस तरह करना है, जैसे मैं शुरू में आप लोगों को बताया हूँ कि motor टर्मिनल से लेकर बॉडी में चेक करना है, और जब आपका फेज टू फेज हो जाएगा तब आपको किस तरह चेक करना है। अगर आपका ये जो डब्लू वन है और डब्लू वन का एंड कौन सा है, डब्लू टू है, उस टाइम क्या होगा, फेज टू फेज हो जाएगा। तो ये डब्लू वन के साथ आपका you to भी बता सकता है, we to भी बता सकता है। चाहे आप मल्टीमीटर का क्वांटिटी में चेक कीजिए या मेगर से चेक कीजिए, आपको उस टाइम ये जो रेजिस्टेंस वैल्यू है, रेजिस्टेंस वैल्यू किसी भी हाल में नहीं आएगा। और आपका क्या होगा, ये जो हमारा दो एच पी का motor है 3.5 ओम्स से लेके 9.5 ओम्स बताना, इसके बीच में अगर बताता है तो आपका motor ठीक है, motor में कुछ भी दिक्कत नहीं है। अगर इससे ज़्यादा आपका बता रहा है तो समझ लीजिए कि आपका motor में कुछ प्रॉब्लम है या कुछ फॉल्ट है। कितनों बार भी आप motor को चालू कीजिएगा उतना बार आपका एमसीसीबी लगा रहेगा तो ट्रिप हो जाएगा, या आपका फ्यूज मतलब स्विच फ्यूज यूनिट लगा हुआ रहेगा तो आपका फ्यूज बार बार कट जाएगा। दोस्तों ये हो गया हमारा दो एचपी का। हंड्रेड एचपी का जो motor है इस पे भी दोस्तों सेम टू सेम होता है, सिर्फ इसमें अलग क्या रहता है, जो हमारा दो एचपी का motor है, जो हम प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस आप लोगों को शेयर करते हैं, और motor का जो वाइंडिंग होता है जिस टाइम शुरुआत में, उसमें S one S two marking दिया हुआ रहता है। जब आपको कभी भी motor वाइंडिंग के पास काम करने देखिएगा या अगर आप काम करते हैं तो देखिएगा एस वन एस टू दे के ही समझाता है। इसी तरह दोस्तों मैं भी एक कॉयल बना के आप लोगों को समझा रहा हूँ। जो हमारा दो एच पी का motor है, दो एच पी का motor में क्या होता है दोस्तों, हमारा जो कॉयल है ये बहुत पतला वायर यूज करता है। मतलब देखिएगा एक हंड्रेड एच पी का motor और एक दो एच पी का motor, दोनों में वायर में बहुत डिफरेंस रहता है। मतलब हमारा जो दो एच पी का motor है इसका वायर बहुत पतला होता है, मतलब इसमें जब पतला होगा तो बहुत ज़्यादा वायर लगेगा, मतलब पतला के अनुसार में बहुत ज़्यादा घुसेगा कोर के अंदर, जो motor का कोर है उसके अंदर। और ये जब पतला होगा तभी आपका रेजिस्टेंस वैल्यू ज़्यादा होगा। और दोस्तों हंड्रेड एच पी में क्या होगा, हंड्रेड एच पी का motor में आपका मोटा मोटा वायर रहता है। अगर मोटा मोटा वायर रहेगा तब क्या होगा, थोड़ा सा कम लगेगा। मतलब ये मान लीजिए हमारा इतना दूर जा रहा था, इतना लंबा, अगर पतला वायर है तो ज़्यादा बड़ा लगेगा, ज़्यादा कॉयल का डिस्टेंस बढ़ेगा। और जब हमारा मोटा वायर होगा तब हमारा छोटा हो जाएगा। जब आपका ये पतला वायर रहेगा तब आपका ओम्स ज़्यादा बताएगा, और जब आपका मोटा वायर देगा वाइंडिंग किया हुआ रहेगा तब आपका ओम्स कम बताएगा।
दोस्तों वीडियो के बीच बीच में मैं कुछ लिस्ट दे दूंगा, जिससे आप लोगों को एक इसका फॉर्मूला भी है निकालने का, फॉर्मूला भी मैं दे दूंगा और दोस्तों उसके साथ कुछ लिस्ट भी दे दूंगा, जिसमें आप सिर्फ लिस्ट देख के ये जो motor, कौन सा motor का कितना ओम्स होना चाहिए रेजिस्टेंस वैल्यू, वो भी आपको पता चल जाएगा। अगर आप वीडियो को छोड़ के देखते हो तो आपको तो लिस्ट मिलेगा ही नहीं, आप डायरेक्ट एकदम लास्ट तक पहुंच जाइएगा। और वीडियो का अगर शुरू से लास्ट तक इस वीडियो को देखते हैं तब आपके अंदर कुछ भी डाउट नहीं रहेगा। हर डाउट या कोई भी प्राइवेट कंपनी में इंटरव्यू दीजिएगा तो आपको जवाब देने में कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। दोस्तों आज के वीडियो के लिए इतना ही। दोस्तों वीडियो अच्छा है तो लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आज के वीडियो के लिए इतना ही। मैं ज़्यादातर वीडियो आपको देखिएगा इसी टाइप का लेकर आता हूँ और ज़्यादातर वीडियो में फॉल्ट वाला बनाता हूँ। अगर आप कोई भी motor है या ईओटी ओवरहेड क्रेन, एसीबी, वीसीबी, ट्रांसफार्मर, उसका फॉल्ट के बारे में अगर आप जान जाइएगा तो आपको काम करने में कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। नमस्कार।